Hello everyone, this Sajid Warsi और बीइंग अ Hairdresser, मतलब जो भी Hairdresser हैं या होते हैं जो हेयर पे काम करते हैं, उसके लिए salon me sab se ज़्यादा मुश्किल काम कौन सा होता है? सो गेस करो आप, एज अ Hairdresser या आप अगर salon जाते हैं तो भी आप गेस कर सकते हो कि सबसे मुश्किल काम कौन सा हो सकता है Hairdresser के लिए। सो कुछ लोग सोचेंगे कि आ, कुछ ट्रेंडी कलर करना या और कोई सर्विसेज करना शायद मुश्किल है, या जिनको नहीं आता उनके लिए तो हर काम ही मुश्किल है। और बट जो Hairdresser है वो रिलेट कर पाएगा जो बात मैं अभी कहने वाला हूँ कि Hairdresser के लिए ना सबसे ज़्यादा जो मुश्किल आ, काम होता है salon में वो होता है बच्चों का हेयर कट करना। सीरियसली बच्चों का हेयर कट करना ना बड़ा मुश्किल होता है। और फिर क्लाइंट बोलते भी है कि बच्चों का हेयर कट का तो प्राइस कम होना चाहिए, बट उनको नहीं पता कि बच्चों का हेयर कट करने में Hairdresser का कितना ज़्यादा मतलब वाट लगता है। ठीक, फर्स्ट तो वो एक जगह स्टैंड नहीं कर सकते और पूरा, कुछ बच्चे तो ऐसे भी होते हैं ना कि पूरा salon ही आ, मतलब आ, उल्टा सीधा कर देते हैं, इतना मतलब जो नॉर्मल है बच्चों के साथ होता है और बच्चा करती है, सब सारे बच्चे वैसे ही होते हैं क्योंकि होता है। तो बच्चों का हेयर कट करना मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। और एक चीज़ है जो उससे भी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, वो क्या होता है कि सपोज़ करें कि बच्चा है ना, तो बच्चों को क्या होता है ना, हम लोग थोड़ा पकड़ वकड़ के उनके मम्मी पापा या उनके पेरेंट्स पकड़ के काट कूट देते हैं, या फिर चलो ठीक है ज़्यादा रोना धोना कर रहा है तो ऐसा होता है कि चलो ठीक है इतना हो गया काफ़ी है, बाल छोटा हो गया काफ़ी है, बाल छोटा हो गया, बस स्टाइल नहीं हो रहा है, रो रहा है ज़्यादा या परेशान कर रहा है, बाल छोटे हो गए, दैट्स इट। बट एक और जो प्रॉब्लम होता है वो ना बच्चे होते हैं और ना बड़े होते हैं, उनका बाल कटना बच्चों से भी ज़्यादा बड़ा बड़ा प्रॉब्लम होता है। वो ये होता है कि वो तो ना ज़्यादा बड़े हैं और ना ज़्यादा छोटे हैं, ठीक है। सो उनका प्रॉब्लम क्या होता है, उनको स्कूल में बाल छोटा करना है और उस एज में ना स्टाइल करने का थोड़ा सा ज़्यादा चुल होता है लोगों का, मतलब बच्चों का उस एज में होता है, जो भी उस एज से है या हम मतलब एज उस एज में तो हम भी तो बाल बड़े रखना और थोड़ा स्टाइल करना सबका होता है। तो उस एज में ना स्टाइल करने का चुल थोड़ा ज़्यादा होता है, और वो भी बड़े बाल रख के। मेरे हिसाब से ना बच्चों से ज़्यादा प्रॉब्लम, बच्चों से ज़्यादा डिफ़िकल्ट उन बच्चों का हेयर कट करना होता है जो ना बच्चे हैं और ना तो पूरे तरीके से बड़े हुए हैं। उनमें क्या प्रॉब्लम होता है, जैसे आज मैं एक हेयर कट किया तो उस टाइप का जो ना बच्चे होते हैं ना बड़े होते हैं पूरे तरीके से, उनका प्रॉब्लम क्या होता है, भाई साहब अभी आप Hairdresser हो ना, मैं एक बात Hairdresser के लिए कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप Hairdresser हो ना तो आपको ना फुल अपग्रेड रहना होगा, नहीं तो आपको बारह चौदह साल का बच्चे ऐसा ऐसा वर्ड आपको मतलब हेयर के बारे में बोलेगा ना, आप सर खुजलाओगे कि ये कौन सा हेयर कट होता है, ये क्या होता है। भाई साहब वो बंदा मतलब वो बच्चा मतलब ऐसे ऐसे वर्ड बोल रहा है, मैं सोच रहा हूँ कि ये सब मतलब इस एज में ठीक है, सोशल मीडिया का ज़माना है तो पता चल ही जाता है। टेपर, ग्रेजुअली, फेडेड, हाँ मतलब वॉल्यूम, डेंस, यहाँ से कम कर दो, यहाँ से ग्रेजुअली होना चाहिए, यहाँ से हमारा हेयर को टेपर कर दो। मतलब अगर आप बीइंग अ Hairdresser अगर आप प्रॉपर अपग्रेड नहीं रहेंगे ना तो आपको पंद्रह सोलह साल का बच्चे भी, बच्चों पंद्रह सोलह साल का जो क्लाइंट होता है, बच्चे क्लाइंट, उससे भी आपको मतलब कन्फ्यूज़न हो जाएगा। सो उनका प्रॉब्लम क्या होता है हेयर कट करने में, वो ये है कि उनके मम्मी पापा बोलते हैं छोटा कर दो, वो आके बोलता है कि नहीं छोटा नहीं करना, ठीक है। तो उनका हेयर कट दो बार, तो मेरे पास जो उस टाइप का क्लाइंट आता है तो मैं मेंटली प्रिपेयर रहता हूँ कि दो बार तो कट नहीं होगा इनका, मतलब बालों को दो बार काटना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मम्मी या पापा पीछे से छोटा कर दो, छोटा कर दो, और जिनका हेयर कट करो नहीं बड़ा रखना है, बड़ा रखना है। सो आप खुल के उस उस टाइप के क्लाइंट को ना आप खुल के मतलब काट नहीं सकते। अगर काट दिए, बच्चा रोना धोना कर रहा है या उसका मुंह उतर गया, सैड हो गया, तो वही चीज़ मम्मी पापा को ख़राब लगने लगता है कि अरे। और अगर बड़ा रख दो तो नहीं ये बड़ा है थोड़ा और कट करो, और अगर कट कर दिया तो बच्चा का जो होता है बाल छोटा हो जाता है तो वो सैड हो जाता है, नहीं अच्छा नहीं हुआ। तो इस वाल इस एज वाले बच्चों का ना जो एकदम से छोटा नहीं होता और एकदम से बड़ा भी नहीं होता ना, उस वाले एज वाले बच्चे का हेयर कट सबसे ज़्यादा मुश्किल लगता है मेरे को। क्योंकि छोटा करो उसमें भी प्रॉब्लम बच्चे का, बड़ा रखो उसमें भी प्रॉब्लम पेरेंट्स का, इस पर फंस जाता है Hairdresser पूरी तरीके से। पर इस टाइप का जो क्लाइंट होता है उसके लिए Hairdresser को मतलब मेंटली प्रिपेयर रहना होगा कि एटलीस्ट एक से दो बार तो कट करना ही पड़ेगा, और करने से भी Hairdresser को इरिटेट नहीं होना चाहिए, ठीक है। नॉर्मल सा चीज़ है ये, ऐसा कुछ नहीं है कि ये कोई बड़ी प्रॉब्लम है, नॉर्मल चीज़ है। दो बार कट कर दो, तीन बार कर दो, क्या जाता है, थोड़ा सा बाल को छोटा बड़ा करना। ज़्यादातर प्रॉब्लम होता है सामने का, ठीक है, कि सामने का बड़ा है, सामने का बड़ा है, सामने का छोटा है, सामने, तो ठीक है। Hairdresser को मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए कि अगर इस एज वाले का बच्चे जो एकदम छोटा नहीं है और एकदम बड़ा भी नहीं है तो दो बार कट कर लो यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मसला नहीं है। बहुत सारा Hairdresser क्या होता है ना कि इरिटेट होता है, आपने पहले बोला छोटा कर दिया, मैंने छोटा कर दिया, या आपने आपका बेटा बोल रहा है बड़ा रखने का, तो ऐसा नहीं करे Hairdresser लोग। दो बार कट कर लो, तीन बार कर लो, क्या फ़र्क पड़ता है, दो चार मिनट का तो बात होता है यार। क्योंकि वो बच्चे को, उस टाइप के बच्चों को ना वो ऐसे मतलब हर्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। मम्मी पापा के हिसाब से कट कर दो, पहले बच्चे के हिसाब से कट कर दो, फिर बच्चों को तो मानना ही पड़ता है, मम्मी पापा का बात मानना ही पड़ेगा, छोटा कर दो, दो चार मिनट लगता है एक्स्ट्रा, और क्या। सो मेरे हिसाब से सबसे जो मुश्किल काम होता है वो salon में इस टाइप का बच्चे का हेयर कट है। बच्चे का तो हेयर कट प्रॉब्लम है ही है, मतलब टीनेजर वाले जो बच्चे होते हैं ना, जो छोटा भी नहीं है बड़ा भी नहीं है, उनका हेयर कट करना या उनका सर्विस करना बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है। और।